हेलो, Krishna classes में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे B.A. 1st Semester की unit 8 computer and writing skills in English का टॉपिक Blogging। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि Blogging क्या होती है। और देखिए, इस वीडियो में मैंने Blogging को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है और मुझे उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और इस वीडियो को मैंने आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया है, आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया है। और एक बात और बता दूं, हाँ, ये जो आपकी यूनिट 8 है, ये computer and writing skills in English, इसमें आपके 4 पॉइंट हैं, 4 हैं। फर्स्ट था आपका पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, सेकंड था लेटर राइटिंग, थर्ड था प्रिपेयरिंग रिज्यूम एंड सीवी, और 4 है आपका Online writing। तो हमारा ये लास्ट चल रहा है Online writing। तो Online writing में भी 3 कंटेंट हैं आपके, ए, 3 टॉपिक हैं, Blogging, कंटेंट राइटिंग और ईमेल राइटिंग। तो इसमें आप हमारा ये सेकंड टॉपिक है Blogging, ठीक है। तो देखिए, समझेंगे Blogging क्या होता है। तो मैंने इसमें 3 पॉइंट्स दिए हैं। फर्स्ट है what is Blogging, Blogging क्या है। सेकंड है how to write a Blogging, Blogging को कैसे लिखा जाता है या Blogging को लिखना। थर्ड है स्ट्रक्चर ऑफ Blogging, Blogging की रूपरेखा, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे what is Blogging, Blogging क्या है। देखिए, मैं आपको पढ़ाने से पहले थोड़ा समझा देना चाहती हूँ हिंदी में कि Blogging क्या होता है, ठीक है। हाँ, देखेंगे, देखो जो Blogging है ना, एक तरह से वेबलॉग होता है। Blogging वेबलॉग एक प्रकार की वेबसाइट होती है, ठीक है, जिससे लोग एक डिजिटल डायरी की तरह उपयोग करते हैं और उस पर वे अपना अनुभव, अपने विचार, अपनी जानकारी, इमेज, वीडियोस आदि के माध्यम से वो क्या करते हैं, लोगों के साथ शेयर करते हैं, साझा करते हैं, उसे Blogging कहते हैं, ठीक है। अब देखेंगे, देखो समझेंगे। A blog post is published in the blog section of a website. Blog, a blog post, एक ब्लॉग पोस्ट को is publish, प्रकाशित किया जाता है In blog section, blog section में ऑफ ए वेबसाइट, वेबसाइट के वेबसाइट ये क्या होती है, वेबलॉग ये क्या होती है, एक वेबसाइट होती है, उसके ब्लॉग सेक्शन में इसको पब्लिश किया जाता है, ठीक है। It may be related to any article, news और एजुकेशनल ऑल्सो। तो it may be यह हो सकती है, रिलेटेड में संबंधित, एनी आर्टिकल किसी भी लेख से संबंधित हो सकती है, आर्टिकल का मतलब लेख, किसी भी न्यूज से संबंधित हो सकती है, और एजुकेशनल ऑल्सो, और ये एजुकेशनल भी हो सकती है, शिक्षाप्रद भी हो सकती है। The words range is from six hundred to twenty thousand, नहीं टू थाउजेंड, टू थाउजेंड, ठीक है। तो ये क्या है, इसकी जो वर्ड रेंज होती है, शब्दों की जो रेंज होती है वो कितनी, 600 से 2000 होती है। कहेंगे कि 600 से 2000 तक शब्द इसमें लिखे जा सकते हैं। It can contain other media type such as image, videos, info, infographics, charts, ठीक है। तो it can contain, इसमें यह रख सकता है या इसमें हो सकते हैं, ठीक है। कंटेन्स मीन्स होना या रखना। अदर मीडिया टाइप्स, अन्य मीडिया के प्रकार जैसे सच है, जैसे कि इमेज, वीडियोस, इन्फोग्राफिक। तो देखिए इन्फोग्राफिक जो होता है वो एक तरह से क्या होता है, देखो आप चार्ट भी समझते होंगे, वीडियोज भी समझते होंगे, इमेज भी समझते होंगे। इन्फोग्राफिक होता है जैसे visual presentation of the information और डाटा, डाटा और किसी भी सूचना इंफॉर्मेशन का जो रिप्रेजेंटेशन होता है, चित्रण होता है या वर्णन होता है विजुअल, उसे इन्फोग्राफिक कहते हैं, ठीक है। It can be written about any topic, यह किसी भी टॉपिक पर लिखा जा सकता है या किसी भी टॉपिक के बारे में लिखा जा सकता है, ठीक है। It can be written about या ऑन भी कर सकते हैं यहाँ पर, एनी टॉपिक। कुल मिला के ये कहेंगे कि देखो ये दस इस प्रकार भी can say, इस प्रकार हम कह सकते हैं a blog is online journal and information website. समझ में आया? इस प्रकार हम कह सकते हैं एक ब्लॉग is means होता है ऑनलाइन जर्नल, ऑनलाइन जर्नल सामान्य इंफॉर्मेशन website, information और जर्नल ऑनलाइन वेबसाइट होती है, displaying information reverse chronological order, ठीक है, तो डिस्प्लेइंग करती है, प्रदर्शित करती है, दर्शाती है या बताती है इंफॉर्मेशन सूचना रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, किसी भी सूचना को रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में दर्शाती है या प्रदर्शित करती है। रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जानते हैं, उल्टा, जैसे कि अभी, जैसे पहला समझ लो पूरा, with latest post appearing first at the top, जो लेटेस्ट पोस्ट जो होती हैं, हाल ही में जो पोस्ट हम अभी अभी डालते हैं वो अपीयरिंग होती है फर्स्ट एट द टॉप, सबसे ऊपर। मतलब जो अभी पोस्ट डाल रहे हैं वो आपकी सबसे ऊपर आएगी और जो पहले डाल चुके हैं, सबसे पहले डाली है वो सबसे नीचे। फॉर तो जैसे कि मान के चलिए हम ही वीडियो अपलोड करते हैं आपके लिए, तो जो लेटेस्ट अभी डालते हैं वो टॉप पर होती है, ठीक है, उसी प्रकार से रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, तो latest post appearing first at the top. How to write, आगे देखेंगे, how to write a blog, एक ब्लॉग को कैसे लिखें, आगे चलेंगे। देखो, how to write a blog, there are four step to write a blog. एक ब्लॉग को लिखने के फोर स्टेप होते हैं। स्टेप फर्स्ट, चूज एक टॉपिक, एक टॉपिक को चूज किया जाता है, एक टॉपिक को चूज करो। क्रिएटिंग एन आउटलाइन, आउटलाइन को क्रिएट करना। Conducting research, conducting research and checking facts, ठीक है। तो ये जो होता है, जैसे कंडक्ट, कंडक्टिंग रिसर्च, किसी भी रिसर्च को कंडक्ट करना, व्यवस्थित रूप से कुछ करना, मतलब ये होता है कि किसी भी चीज़ को रिसर्च कर रहे हो आप तो उसको व्यवस्थित सही तरीके से, ठीक है, रिसर्च कंडक्ट, अभी समझाऊंगी उदाहरण देकर। एंड चेकिंग फैक्ट्स, और उससे संबंधित जो फैक्ट हैं, तथ्य हैं, उनको चेक करना फर्स्ट स्टेप होता है। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई भी टॉपिक को लेंगे, चूज करेंगे, फिर उसकी क्रिएटिंग आउटलाइन, किस उसकी आउटलाइन को तैयार करते हैं, फिर उस पर रिसर्च करते हैं। जैसे सपोज that मैंने एक आपके लिए फॉर्म उधर दिया है, एक एग्जाम्पल स्ट्रक्चर उसका, तो उसी से रिलेटेड मैं आपको बताती हूँ कि मान के चलिए कि आपने एक टॉपिक चुना सोनेट, सोनेट पर एक ब्लॉग, ब्लॉग पर एक टॉपिक चुना आपने, तो सोनेट क्या होता है, ठीक है, टॉपिक चुन लिया, तो उसकी क्रिएटिंग आउटलाइन क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, कि मेनली सोनेट कि ये है, ये है, पूरा आउटलाइन उसकी तैयार कर लिया आपने। उसके बाद कंडक्टिंग रिसर्च, तो उससे संबंधित आप जो भी रिसर्च है उनको पहले कर लेंगे कि होता क्या है। दो प्रकार के सोनेट होते हैं, इटालियन पेट्राकन और इंग्लिश सोनेट। इंग्लिश सोनेट का पैटर्न होता है, इटालियन सोनेट का एक ऑक्टेव होता है, एक सेस्टेट होता है, ऑक्टेव आठ लाइन का होता है, सेस्टेट सिक्स लाइन का होता है। फिर ऑक्टेव को भी दो क्वार्टरेन में बांटा जाता है, मतलब सारी उससे रिलेटेड रिसर्च कर लेंगे। और चेकिंग फैक्ट, और उससे रिलेटेड जो भी फैक्ट हैं वो सही है या नहीं है, मतलब मतलब ट्रुथ है, ट्रस्टेबल है या नहीं है, ठीक है, उसको फैक्ट को। सेकंड है topic, it should be informative to get readers attention. It should be informative, ये इंफॉर्मेटिव होना चाहिए, ज्ञानप्रद होना चाहिए, शिक्षाप्रद होना चाहिए या सूचनात्मक, इनके तीन अर्थ दे सकते हैं यहाँ पर हम। सूचनात्मक होना चाहिए, ज्ञानप्रद होना चाहिए, शिक्षात्मक और सूचनात्मक होना चाहिए, ताकि ये क्या क्या कर सके, to get readers attention, readers का, पढ़ने वाले के अटेंशन को खींच सके, मतलब ध्यान आकर्षित कर सके। Third, use image and any ad to clear it. इसमें हम इमेज का भी प्रयोग कर सकते हैं और किसी भी एड का भी प्रयोग कर सकते हैं टू क्लियर it, इसको क्लियर करने के लिए। फोर है edit blog post, avoid repetition, keep sentence short. Edit करना चाहिए ब्लॉग पोस्ट को। एडिट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को व्यवस्थित करना, काट छांट करके एक्स्ट्रा है उसको हटाना और कहाँ गलती है उस चीज़ को काट छांट करके, मतलब किसी भी चीज़ को व्यवस्थित करना एडिट कहलाता है, ठीक है। तो edit blog blog post, blog post को एडिट करना, अवॉइड द रिपीटेशन, और जो रिपीटेशन है उसको दोहराने से अवॉइड करना, बचना चाहिए। और कीप सेंटेंस शॉर्ट, और उसमें सेंटेंस कैसे होने चाहिए, शॉर्ट होने चाहिए, मतलब कुल मिला के सेंटेंस शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज होनी चाहिए ताकि हर व्यक्ति उसको समझ सके, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे, देखिए स्ट्रक्चर में हमने ये आपको दिया है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, और पेपर में यदि पूछा जाता है तो आप लिख सकते हैं। Write a blog on evaluation, evolution और जनरल इंफॉर्मेशन अबाउट एवोल्यूशन, ठीक है, तो इसके बारे में ही दिया है, आप समझ सकते हैं। दूसरा है write a blog on sonnet, sonnet ये दिया है, सॉरी थोड़ा सॉरी, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी। तो write a blog on sonnet, ठीक है, ये जो दिया है देखो एवोल्यूशन पर जो दिया है वो दिया है मनीषा बार्शने ने, और इधर है ये write a blog on sonnet, इसको भी हम आपको दिखा देते हैं। ये है सोनेट का ब्लॉग आर्टिकल, ठीक है। इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। जैसे sonnet comes from Italian word sonetto, sonetto क्या आया है, इटालियन वर्ड सोनेटो से लिया गया है, which means let little song in इतना ये ये है, ठीक है, थर्टीन सेंचुरी बाई, इस तरह से, ठीक है। ये इटालियन दो प्रकार के होते हैं, इटालियन पेट्राकन, सेकंड इंग्लिश और शेक्सपियरियन। तो ये क्या है, रिसर्च, ठीक है, कंडक्टिंग रिसर्च करके उसको लिखना। इस तरह से हमारी Blogging की वीडियो कंप्लीट हो जाती है। Thank you.